हाँ जी, तो आपके half yearly exam सब हो चुके हैं फिनिश, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है that now you are going to be relaxed. अब मुझे बस एंजॉय करना है और पढ़ाई बिल्कुल नहीं करनी है। आप ऐसा बिल्कुल नहीं कर सकते बच्चों, because अब जो हमारा नेक्स्ट टारगेट है वो है हमारे प्री बोर्ड के एग्जाम। तो मैंने डिस्कशन किया काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स के साथ जिनके स्कूल में half yearly exams already complete हो चुके हैं। मैं एक्चुअली जानना चाहती थी कि भाई आपका पेपर कैसा हुआ या आपको क्या लगा, कहाँ ऐसी कमी रह गई आपकी प्रिपरेशन में, क्या गलती आपने की, क्या पेपर लिखते टाइम आपको लगा that if I had focused on this particular topic I would have got better marks, मेरे और अच्छे नंबर आ सकते थे अगर मैं ये ये पॉइंट्स का ध्यान रखती। तो मेरे डिस्कशन के दौरान मुझे कुछ ऐसे सिमिलर पॉइंट्स हर बच्चे में दिखे, जब उसने मुझे बताया कि मैम ये पॉइंट था, शायद मुझे पहले से पता होता तो मैं अपने हाफ ईयरली एग्जाम्स में ज़्यादा अच्छा स्कोर कर पाता। तो बढ़िया हुआ, मैंने डिस्कशन को आ, बहुत अच्छे से एनालाइज किया और कुछ पॉइंट्स ऐसे लिखे बच्चों जो मैं आज के वीडियो में आप लोगों के साथ में डिस्कस करने वाली हूँ। क्योंकि देखिए, एक टेक अवे आप सब लोगों के लिए है कि जब भी हम लोग कोई पेपर देते हैं, चाहे ये आपका मंडे टेस्ट हो, यूनिट टेस्ट हो, हाफ ईयरली पेपर हो, प्री बोर्ड हो, एग्जाम सिर्फ देने के लिए नहीं होता कि मैंने एग्जाम दिया और देखा कि मुझे कितना याद है। हमें वहाँ से लर्निंग्स भी लेनी होती हैं। मैं कहाँ गलत थी, राइट राइट? मैंने ऐसा क्या गलत अप्रोच लिया जिसकी वजह से मेरे मार्क्स डिडक्ट हुए, या मैं और बेटर इसको कैसे परफॉर्म कर सकती थी, कर सकता था। इसी को हम बोलते हैं बच्चों एक प्रैक्टिकल अप्रोच एग्जाम देने का। तो ये सारी प्रिपरेशन हम लोग कर रहे हैं अपने बोर्ड एग्जाम के लिए, राइट। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में डिस्कस करूंगी five learnings from your half yearly exams. और जिन बच्चों के हाफ ईयरली एग्जाम्स हुए नहीं हैं, आप लोगों के लिए तो ये हो जाएगा एक bonus video. Hi everyone, my name is Nidhi Gupta and I am your English language coach. और आज की क्लास में मैं आप लोगों के साथ में कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करने वाली हूँ जिनके साथ आप लोग भी रिलेट करेंगे। और अगर आप इनमें से किसी भी पॉइंट के साथ रिलेट कर रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा कि yes ma'am, I will not repeat this mistake, मैं इस मिस्टेक को रिपीट नहीं करने वाला अपने पेपर में। ठीक है जी। तो देखिए, सबसे पहले English के पेपर की, क्योंकि मैं यहाँ बात कर रही हूँ, तो English के एग्जाम में पर्टिकुलरली स्टूडेंट्स जो प्रॉब्लम फेस करते हैं, जो कि मुझे बच्चों ने बताया, that was about the literature section. उन्होंने बोला कि मैम जब हम लिटरेचर सेक्शन में जो है आंसर्स लिख रहे होते हैं तो हम वहाँ पर एक बहुत मेजर इशू फोकस करते हैं, वो होता है वर्ड लिमिट का। होता ये है कि हमारा क्वेश्चन मान लीजिए दो नंबर या तीन नंबर का है और अगर उस पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर मेरे पास बहुत सारा कंटेंट है तो मैं वर्ड लिमिट पर फोकस नहीं करती और मैं उसकी उस आंसर को लिखती जाती हूँ लिखती जाती हूँ, वर्ड लिमिट मेरी एक्सीड हो जाती है। तो क्या मैम ये प्रॉब्लमेटिक है? यस, ये प्रॉब्लमेटिक है बच्चों। ये दो तरीके से आपको प्रॉब्लमेटिक रहेगी। नंबर वन, अगर आपने अपने वर्ड को एक्सीड किया, मान लीजिए आपका शॉर्ट क्वेश्चन है और उसको आपको सिक्सटी टू एट्टी वर्ड्स में लिखना है, जो कि तीन नंबर का होता है, तो आप उसको ज़्यादा से ज़्यादा हंड्रेड तक एक्सीड कर सकते हैं। उससे ज़्यादा अगर आपने उसको एक्सीड किया तो टीचर आपके मार्क्स डिडक्ट करती है। तो इसीलिए ये जो वर्ड लिमिट वाली प्रॉब्लम जो मुझे बच्चों ने बताई, मैंने वाकई में रिलेट करी और काफ़ी सारे बच्चों का सेम प्रॉब्लम था। सेकेंडली, अगर आप वर्ड लिमिट एक्सीड कर रहे हैं बच्चों, मतलब कि आप अपने टाइम को भी यूटिलाइज वहाँ कर रहे हैं और अल्टीमेटली हो क्या रहा है, आपका पेपर लास्ट में छूट जा रहा है। तो हमको ध्यान रखना है कि अगर 60 टू 80 वर्ड्स है तो हम ज़्यादा से ज़्यादा 10-15 वर्ड्स ही एक्सीड करें, उससे ज़्यादा नहीं। अब आप बोलोगे मैम हम क्या पेपर वाले दिन जो वर्ड्स हैं उनको काउंट करने बैठेंगे? नहीं, उसके लिए आपको करनी पड़ेगी प्रैक्टिस और आपको आइडिया लग जाएगा कि हर लाइन, हर आंसर की पाँच से छः लाइनों में मेरा एक शॉर्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो जा रहा है और इसी प्रैक्टिस को आपको फॉलो करना है अपने प्री बोर्ड एग्जाम्स में एंड बोर्ड एग्जाम्स में। तो ये थी हमारी पहली लर्निंग जो हमको हाफ ईयरली एग्जाम्स में आ, से मिली और जो आपने भी फोकस की होगी। अगर आपको रिलेटेबल लगी है तो चैट सेक्शन में भी आपको मुझे बताना है, कमेंट सेक्शन में भी बाद में बताना। दूसरी जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम बच्चों ने मुझे बताई, that was about the format. वो बोले मैम हम इतना ज़्यादा बिजी हो गए थे ग्रामर के रूल्स पढ़ने में, लिटरेचर के सिलेबस को कवर करने में, लेटर भी हम पढ़ के गए थे मैम, बट पता नहीं क्यों ऐसा हुआ कि एग्जाम वाले दिन हम फॉर्मेट भूल गए। मैंने कहीं का रिसीवर एड्रेस और सेंडर एड्रेस कहीं और लिख दिया। एक बच्चा बोला कि मैम मैंने गलती से लेटर को बॉक्स के अंदर लिख दिया। एक बच्चे ने बताया मैम मैं डेट लिखना भूल गया। एक ने बताया मैं सब्जेक्ट लाइन लिखना, देखो ये फॉर्मल लेटर है, एडिटर के लिए होगा या जिसके लिए भी होगा, सारे फॉर्मल हैं तो सब्जेक्ट लाइन आएगी ही आएगी। एक ने बताया मैम मेरे डेट लिखने की तरीका गलत हो गया। तो काफ़ी सारे बच्चे, कुछ लोग लास्ट में जो डेजिग्नेशन लिखनी होती है वो लिखना भूल गए। तो काफ़ी सारे बच्चों ने फॉर्मेट गलत लिखा, राइट, और उसकी वजह से उनका जो एक नंबर लेटर का फॉर्मेट में होता है वो गया ही गया, ऊपर से जो इंप्रेशन के नंबर मिलने होते हैं वो भी चले गए। तो लेटर में मुश्किल से वो दो या ढाई नंबर लेकर आएंगे आउट ऑफ फाइव। तो फॉर्मेट वाला जो कॉन्सेप्ट है बच्चों, ये हम लोगों को बहुत ज़्यादा फोकस्ड रहकर तैयारी करनी है अपने हाफ ईयरली के लिए भी और अपने मिड टर्म के लिए भी। आप ध्यान रखेंगे कि फॉर्मेट को पचास बार कम से कम लिख लेंगे पहले ही, क्योंकि ऐसा होगा चाहे आप कितने भी इंटेलिजेंट हो, एग्जाम वाले दिन शायद आप फॉर्मेट भूल जाएंगे, क्योंकि हम थोड़ा स्ट्रेस में आ जाते हैं ना, इसीलिए। So we will have to make sure about this as well कि हम फॉर्मेट को ध्यान में रखें। नंबर थ्री, बच्चों ने मुझे बताया कि मैम हम स्पेलिंग में बहुत सारी एरर कर कर आए हैं और बेटा इसका तो क्या ही सोल्यूशन है, इसका एक ही सोल्यूशन होगा, जितने भी वर्ड्स आपको डिफिकल्ट लगते हैं। देखिए मैं आपको बताती हूँ एक्सपीरियंस से जो मैंने बच्चों में नोटिस किया जब मैं ऑफलाइन बच्चों को पढ़ा रही पढ़ा रही हुआ करती थी। बच्चे अगर किसी स्पेलिंग को गलत लिख रहे हैं ना तो वो उसको गलत लिख के छोड़ देते हैं, भूल जाते हैं और आगे भी वही मिस्टेक करते रहते हैं। आपको अगर सोल्यूशन बता रही हूँ, आपको अगर किसी भी स्पेलिंग में डाउट है तुरंत उसको गूगल करिए और तही तभी की तभी इसको याद कीजिए। स्पेलिंग्स आप कभी ऐसे याद नहीं कर सकते बच्चों कि आज मैं बैठूंगा और सारी स्पेलिंग्स याद करूंगा, नहीं। स्पेलिंग याद करने का प्रैक्टिकल तरीका यही होता है कि जब भी आपको डाउट है कि मुझे पर्टिकुलर की स्पेलिंग लिखनी है तो उसमें ई आएगा या ए आएगा, तभी की तभी उसको देखो, हमारे पास फैसिलिटी है गूगल की, सीधे जाइए गूगल करिए। अब तो आपको डिक्शनरी में भी नहीं ढूंढना, बस टाइप करना है।
गलत टाइप कर दीजिए, गूगल आपको सही टाइप करके दे देगा, राइट, आई मीन सही स्पेलिंग दे देगा। तो तभी की तभी उसको याद कीजिए, दस बार मन में दोहराइए, प्रैक्टिस कीजिए उसकी, और वो आपको याद हो जाएगी। कहीं लिखना चाहते हैं तो एक बार लिख कर भी देख लीजिए। स्पेलिंग्स लर्न करने का मेरा जो एक्चुअल तरीका हुआ करता था बचपन में वो ये था कि मैं अपने हाथ पर अपनी उंगली से ऐसी स्पेलिंग्स लिखती थी और इसकी वजह से, मतलब एक सेंसरी टच की वजह से मुझे स्पेलिंग्स याद रह जाती थी। तो कभी जैसे रिकमेंडेशन में डबल सी आएगा या डबल एम आएगा, कुछ ऐसी चीज़ें जो बहुत कंफ्यूज करती थी तो मैं उनको ऐसे लिख लिख के देखती थी और खुद से ही क्वेश्चन करने, करने लगती थी। जैसे अभी मैंने क्वेश्चन किया, डबल सी आएगा या डबल एम आएगा, ऐसे क्वेश्चन आप खुद ही अपने माइंड से कर रहे हैं तो माइंड आपको फिर करेक्ट आंसर एक बार देगा और वही आपके माइंड में फीड हो जाएगा, फिर आप उसमें कभी गलती नहीं करेंगे। छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिनका आपको ध्यान रखना है और आपके स्पेलिंग मिस्टेक में जो नंबर कट रहे हैं वो आपके बच जाएंगे बच्चों। तो आई होप ये आपको भी, अ, रिलेटेबल लग रहा होगा। इनमें से कौन-कौन सा पॉइंट आपको रिलेटेबल लग रहा है मुझे आप लोग बताते जाइएगा और कमेंट सेक्शन में सब लोग लास्ट में ज़रूर बताएंगे वन टू थ्री रिलेटेबल था मैम, या थ्री फोर फाइव रिलेटेबल था, या बस फाइव रिलेटेबल था, बाकी तो मैंने सब एकदम झकास किया। नेक्स्ट जो बच्चों को प्रॉब्लम आई थी बच्चों, वो उनको आई थी ये पता लगाने में कि मैम हम, बहुत सारे बच्चों ने क्वेश्चन किया मेरे से, काफ़ी सारे बच्चों ने क्वेश्चन किया कि मैम हम पहले रीडिंग करें, फिर हम लोग ग्रामर कर लें, फिर हम राइटिंग करें, फिर हम लिटरेचर करें, या हम सेक्शन चेंज कर सकते हैं। तो उसका अब आपका जो प्री बोर्ड होगा उसमें आपको हेल्प करेगा, या आपको अगर मिड टर्म में भी अगर नहीं हुए हैं एग्जाम तो ये आपको हेल्प करेगा कि आप अपने पेपर में सेक्शन चेंज कर सकते हैं कितनी भी बार। अगर मेरा मन है तो मैं क्या करूंगी, पहले मैं ग्रामर सेक्शन करूंगी, तो मैं बाल लिखूंगी सेक्शन बी ग्रामर, है ना, मैं वहीं लिख दूंगी सेक्शन बी ग्रामर, ऐसे मैंने लिख दिया और मैं सेक्शन बी के सारे वन से लेके ट्वेल्व तक सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लूंगी। फिर अगर मैं चाहती हूँ कि पहले मैं लिटरेचर करूंगी तो मैं यहाँ डालूंगी section D literature C, sorry section C literature, मैं ऐसे लिखूंगी वहां पर, ठीक है, और मैं इसके सॉल्व कर लूंगी। फिर मुझे चाहिए सेक्शन ए रीडिंग, तो मैं इस तरीके से फिर लिखूंगी सेक्शन ए रीडिंग और इसके अंदर मैं सॉल्व करूंगी। पॉइंट वन, इनको आपको ए बी सी डी में सॉल्व करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है कि मैं बिल्कुल लाइन से करूंगी। पॉइंट टू, अगर आप बीच में से कोई सेक्शन ले रहे हैं बट हेडिंग ज़रूर डाल दीजिए। डिवाइड योर सेक्शंस प्रॉपरली, हर सेक्शन को डिवाइड अच्छे से करो, मतलब कि दिखाओ कि मैम इस वाले पेज पे मैंने सेक्शन बी किया है और नेक्स्ट पेज के हाफ तक मेरा सेक्शन बी जा रहा है और वहां से मैंने सेक्शन सी शुरू कर दिया है। आप इस तरीके से क्लैरिटी टीचर को देंगे तो वो आपके नंबर नहीं काटेगी कि किसने सीधा सीधा क्यों नहीं किया। काफ़ी बच्चों ने बोला मैम मैं तो चाह रहा था ग्रामर पहले करूं, बट क्योंकि मुझे लगा पता नहीं मैम ऐसे गलत ना कर दे, मैंने सेक्शन ए पहले किया। ऐसा आपको करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आप उसको अपने मन से सॉल्व कीजिए, लेकिन टीचर को इंडिकेट कर दीजिए कि यहाँ मेरा सेक्शन ए है, यहाँ मेरा बी है, यहाँ मेरा सी है। अब सी पहले है, ए पहले है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। I hope this is clear. Now सबसे ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम जो मुझे बच्चों ने बताई, that was about the time management. बच्चों, बच्चों ने कहा मैम हमने लिटरेचर सॉल्व करते करते इतना टाइम लगा दिया, ग्रामर में इतना ज़्यादा टाइम वेस्ट कर दिया, क्योंकि मैं बार बार आंसर सोच रहा था मैम कि करेक्ट क्या होगा, उसकी वजह से मेरा एक लॉन्ग क्वेश्चन लिटरेचर का रह गया, या उसकी वजह से मेरा पूरा रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन एक रह गया मैम, क्योंकि मैंने उसको सबसे लास्ट में करने के लिए छोड़ा था। अब मैं आपको एक आइडिया बताती हूँ, मतलब नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी आ, कि आपको किस तरीके से अपने क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है ताकि लास्ट में जो चीज़ छूट रही है वो कम दिमाग चलाने वाली हो और आप उसको पाँच मिनट में भी, अगर आपके पास पाँच मिनट भी बचे तो भी आप उसको सॉल्व करवाएं कर पाएँ। उसके अलावा एक टाइम मैनेजमेंट के ऊपर मैं आपको एक एक्स्ट्रा वीडियो लेकर आऊँगी जिसमें मैं आपको एग्जैक्टली बताऊंगी कि किस सेक्शन को सॉल्व करने के लिए आपको कितना टाइम चाहिए रहेगा। और जैसे कि मान लीजिए मैंने बोला रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन एक ट्वेंटी मिनट्स में हो जाना चाहिए, ट्वेंटी मिनट्स में टारगेट आपको रखना ही रखना है बच्चों के, करना है। अगर कोई क्वेश्चन आपको लग रहा है समझ नहीं आ रहा, टाइम हम उस पर वेस्ट नहीं करेंगे, क्योंकि एक रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन के लिए मैं अपना पाँच नंबर का लॉन्ग क्वेश्चन, छः नंबर का लॉन्ग क्वेश्चन नहीं छोड़ सकती, या पाँच नंबर का एनालिटिकल पैराग्राफ नहीं छोड़ सकती, राइट। तो we will have to play strategically, और इसी स्ट्रैटेजी को मैं आपके साथ में लेकर आऊंगी आगे आने वाली वीडियोस में। I hope ये जो लर्निंग्स मैंने आपको दी है आपको समझ आई होंगी। फिर से मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी, आप मुझे बताएंगे इनमें से कौन सा पॉइंट आपको रिलेटेबल लगा कमेंट सेक्शन में। You have to type that. Also video पसंद आया होगा तो लाइक करना, फ्रेंड्स के साथ में शेयर भी करना। और भी कुछ है आप लोगों के लिए सरप्राइज जो मैं आप लोगों को अभी बताने वाली हूँ बच्चों। देखिए ये है हमारा Adda247 की ऐप पर English का फ्री बैच। ये खाली English का नहीं है, ये सारे सब्जेक्ट्स का आपको मिलेगा, राइट। फ्री क्यों है? फ्री इसीलिए है क्योंकि इसमें जितना भी कंटेंट हम आप लोगों को दे रहे हैं uh, ये आपके लिए फ़िलहाल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो हम इसका कोई प्राइस नहीं सेट कर रहे हैं। ये सिर्फ और सिर्फ आपकी बेटरमेंट के लिए है बच्चों। इस कोर्स के अंदर आपको वीडियो लेक्चर्स जो रिकॉर्डेड हैं वो मिल रहे हैं ऑलरेडी। यहाँ आपको ग्रामर के सारे वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे। हम वहाँ आपको सैम्पल पेपर, काफ़ी बच्चों को मिलता नहीं है, वो ढूंढ नहीं पाते हैं, sample paper with answer keys हम आपको दे रहे हैं। सॉल्व्ड पी वाई क्यू हम आपको दे रहे हैं ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी फोर के आंसर कीज के साथ में। तो ये आपके लिए क्या है, एक अच्छी चीज़ है जो आपको कहीं इकट्ठा मिल जाएगी। देन द वर्कशीट आपको प्रोवाइड कराई जा रही है सारे चैप्टर चैप्टर्स की प्रैक्टिस क्वेश्चन करने के लिए। ये जो बैच है आपको Adda247 की ऐप पर मिलेगा, ठीक है। वेबसाइट पर भी मिल सकता है, ऐप पर भी मिल सकता है। ऐप आप कहाँ जाके देखेंगे वो भी मैं आपको बता देती हूँ। जैसे कि मान लीजिए आपने गूगल पे अपनी जो है प्ले स्टोर पे या जो भी आप यूज़ करते हैं वहाँ पर आपने ऐप को डाउनलोड किया, Adda247 के नाम से मिल मिल जाएगी। अभी जो ऐप है ना ये ओवरऑल बहुत सारे वर्टिकल्स को केटर करती है। हमको जाना है नाइन टेंथ के सेक्शन में, तो वहाँ आपको सबसे पहले स्कूल का के ट्वेल्व सेक्शन मिलेगा। के ट्वेल्व के अंदर आपको नाइन टेंथ मिलेगा क्योंकि हम नाइन्थ टेंथ में हैं, राइट। उसके बाद में यहाँ जो आपको थ्री डॉट्स मिलेंगे, जैसे आप नाइन टेंथ पे क्लिक करेंगे ये सारा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ एक आपके पास में जो नया फीचर है वो है डेली क्विजेस का। इसके अंदर सारे एमसीक्यू आपके बच्चों अवेलेबल हैं और यहाँ मैं आपको उसी के बारे में बता रही हूँ कि आपके पास में चैप्टर वाइज एमसीक्यू है। यहीं पर इसी साइट में आपको ये देखो वीडियो कोर्स दिखाई दे रहा है, है ना। यहीं पर आपको सारा टेस्ट सीरीज दिखाई दे जाएंगी। और साइंस में भी थ्री डी लर्निंग मॉडल, काफ़ी कुछ है, काफ़ी कुछ है जो आप लोगों को जो है यहाँ ऐप पे मिलेगा। और जो प्रीवियस मैंने बैच की बात करी फ्री, वो भी आपको यहीं मिलेगा। तो ये ऐप आप लोग डाउनलोड कर लीजिए, वेबसाइट के ज-, पे जाकर उसके थ्रू भी कर सकते हैं। अपने आप को रजिस्टर करिए, करिएगा और ये जितना भी फ्री मटेरियल है ये है आपका। आई होप देखो काम काम की चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। वीडियो लास्ट तक देखी है तो ज़रूर से अटेंडेंस कमेंट सेक्शन में लगा के जाना। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye everyone and take care.